नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम शैलों अर्थात चट्टानों या रॉक के बारे में जानेंगे, उनके शॉर्ट ट्रिक जानेंगे कि किस प्रकार हम शैलों चट्टानों के बारे में याद करेंगे, किस तरह हम उसको याद रख सकते हैं। फिर हम शैलों के जो प्रकार हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। उसके पश्चात हम कौन-कौन से जो मुख्य शैल हैं उनके जो पत्थर हैं उनके पत्थरों के नाम शॉर्टकट के माध्यम से जानेंगे कि कौन से चट्टान में कौन से पत्थर पाए जाते हैं उनके नाम। फिर वीडियो के लास्ट में हम परीक्षा में जितने भी पुराने पेपरों में जो मेन प्रश्न इस चट्टान चैप्टर से आए हैं, यानी शैलों से जो जो क्वेश्चन आज तक के पूछे गए हैं, उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो है डिस्कस करेंगे। तो देखते रहिए आप सभी का अपना प्यारा सा YouTube channel Harish Aithani 541। तो स्टार्ट करते हैं शैल के बारे में। जो पृथ्वी की जो भूमि है, जो पृथ्वी की जो प्रॉपर्टी है, जैसे माना है पृथ्वी है, तो इसके जो बाहर जो मेन जो प्रॉपर्टी टाइप की है उन प्रॉपर्टी को शैल या चट्टानें कहते हैं। अर्थात ये चट्टानें जो भूमि की जो सबसे ऊपरी परत होती है, जिसको प्रॉपर्टी भी कहते हैं, पपड़ी भी कहते हैं, उसको शैल या चट्टानें कहते हैं। इन्हीं शैलों या चट्टानों से पर्वत है, पट पर्वत है, पठार है, ये सभी इन चीज़ों का जो है निर्माण होता है। और ये जो शैल होते हैं ये बहुत कठोर भी हो सकते हैं जैसे, और ये ग्रेनाइट की तरह कठोर हो सकते हैं, और जो है चौक है या रेत है इनकी तरह मुलायम भी हो सकते हैं। तो अब हम डिस्कस करते हैं कि शैल किसे कहते हैं। तो डेफिनेशन देखें इसकी। पृथ्वी की प्रॉपर्टी अनेक प्रकार के शैलों से बनी है। जो पृथ्वी की जो प्रॉपर्टी यानी उसकी जो परत है वो अनेक प्रकार के जो है शैलों से बनी है, उसमें बहुत सारे शैल हैं। जिस प्रकार आप एक नारंगी को देखेंगे तो नारंगी का जो छिलका है वो उसकी प्रॉपर्टी मान सकते हैं। तो उस प्रॉपर्टी जो है बहुत सारे चट्टानों से मिलकर वो बनी है पृथ्वी में। आपने देखा होगा कि जो पृथ्वी है उसमें बहुत सारे चट्टान हैं, पत्थर हैं। तो इन पत्थरों के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। पृथ्वी की प्रॉपर्टी बनाने वाले खनिज पदार्थ किसी भी प्राकृतिक पिंड को शैल कहते हैं। यानी जो कोई भी जो खनिज पदार्थ है, चाहे वो बलुआ हो या चौक हो या जो है ग्रेनाइट हो या संगमरमर हो, कोई भी ऐसी चट्टान है जो पृथ्वी का जो है प्रॉपर्टी बनाती हैं, बाहरी आवरण बनाती हैं, उसको जो है शैल कहते हैं। ये इसकी डेफिनेशन है। इस प्रकार भी कह सकते हैं कि पृथ्वी की ऊपरी परत या भूपटल, यानी जो पृथ्वी का जो सबसे बाहर का पटल होता है उसे क्रस्ट कहते हैं, फिर उसके अंदर मेंटल, फिर उसके अंदर कोर। तो जो सबसे बाहरी परत होती है उसे भूपर्पटी यानी भूपटल भी कहते हैं। उसमें जितने भी चट्टान मिलते हैं या जो शैल मिलते हैं वो शैल कहलाते हैं। यानी कोई भी अगर चट्टान मिलेगी पृथ्वी की बाहरी परत में तो उसको शैल या चट्टानें कहते हैं। ये ग्रेनाइट की तरह कठोर भी हो सकती हैं, जो चट्टानें मिलती हैं क्रस्ट में वो कठोर भी हो सकती हैं या ये मुलायम भी हो सकती हैं। अगर हम बात करें कि कौन सा एलिमेंट सबसे ज़्यादा पाया जाता है भूपर्पटी में, तो ऑक्सीजन की मात्रा सबसे ज़्यादा पाई जाती है। उस छियालीस परसेंट जो है भूपट्टी में ऑक्सीजन की मात्रा पाई जाती है। सिलिकॉन की ट्वेंटी सेवन परसेंट और एल्यूमिनियम की सेवन परसेंट। हम यहाँ बात भूपर्पटी की बात कर रहे हैं, हम क्रस्ट की नहीं कर रहे हैं। क्रस्ट भूपर्पटी सबसे भूमि की सबसे ऊपर की परत है, दानेदार जो मिट्टी, पत्थरों की जो मिट्टी है उसे भूपर्पटी कहते हैं। अगर हम इन चट्टानों के जो अध्ययन करने वाले विज्ञान को पेट्रोलॉजी कहते हैं, चट्टानों का अध्ययन करने का जो साइंस होता है उस साइंस को कहते हैं पेट्रोलॉजी।
अब जो मेन जो चट्टानें होती हैं, वो जो सेल होती हैं, वो तीन प्रकार की होती हैं। नंबर एक है आग्नेय सेल, दूसरा है अवसादी सेल, तीसरा है रूपांतरित या कायांतरित सेल। तो जो सेलें होती हैं वो तीन प्रकार की मुख्यतः सेल पाई जाती हैं, चट्टानें पाई जाती हैं, आग्नेय सेल, अवसादी और रूपांतरित। इनको शॉर्ट ट्रिक से भी याद कर सकते हैं कि चट्टानों को याद करने की जो शॉर्ट ट्रिक है वो है आगे अब रूपा। आगे से तात्पर्य है आग्नेय चट्टान, अब मतलब अवसादी चट्टान, रूपा मतलब रूपांतरित चट्टान। तो इस ट्रिक के माध्यम से हम चट्टान या जो सेल होते हैं उनके तीन प्रकार के सेलों के नाम याद कर सकते हैं, आग्नेय सेल, अवसादी सेल, रूपांतरित सेल। अब नेक्स्ट उसमें हम देखेंगे उनके प्रकार और उनके बारे में डिटेल से। तो स्टार्ट करते हैं। जो पहला जो चट्टान है वो है आग्नेय चट्टान या आग्नेय शैल, Igneous रॉक। आपने देखा होगा कि जो धरती के नीचे जब धरती के नीचे बहुत गर्मी है, इस गर्मी, ये गर्मी जब लावा के रूप में जो है ज्वालामुखी विस्फोट के द्वारा जो है पृथ्वी से निकलती है और ये लावा धीरे धीरे ठंडे होकर ज़मीन में जो है जम जाती है। इस प्रकार जब ये ठोस हो जाती है ठंडे होने के कारण, तब इन जो चट्टानें हैं, जो चट्टानों का निर्माण होता है उसे ही आग्नेय शैल कहते हैं। चूँकि ये चट्टानें ज़मीन से अंदर से उसके गर्भ से निकली हैं तो इसमें जो होंगे लोहा, मैग्नीशियम, इन चट्टानों की जो यानी खनिज तत्वों की जो है इसमें अधिकता होगी और इसमें जीवाश्म बिल्कुल नहीं पाए जाएंगे। जीवाश्म से तात्पर्य है जीवों के अंश। जब वो धरती के अंदर से निकल रही है तो उसमें जीवाश्म कहाँ से हो सकते हैं? जीवाश्म तो सड़े गले पत्तियों, जीवों के अंशों से बनता है, तो इसलिए इसमें जीवांश जो जीवाश्म होगा उसका कमी होगी। और ये सबसे पहले इन्हीं चट्टानों का निर्माण हुआ, इसलिए इन्हें प्राथमिक शैल भी कहते हैं। तो अब इसको स्टार्ट देखते हैं। Igneous, इसका जो नाम है आग्नेय शैल। तो जो आग्नेय शैल है लैटिन भाषा के इग्निस से बना है, जिसका अर्थ है आग। इन शैलों का जो इंग्लिश में है लैटिन भाषा के शब्द इग्निस से बना है, जिसका अर्थ होता है आग। क्योंकि ये लावा से बने होते हैं इसलिए इसका नाम जो है आग्नेय शैल कहते हैं। आग्नेय शैल की रचना धरातल के नीचे स्थित तप्त एवं तरल मैग्मा के ठंडे होने के परिणामस्वरूप एवं ठोस हो जाने के पश्चात हुई। जब धरातल के नीचे से जो तप्त एवं तरल मैग्मा था वो ज्वालामुखी स्रोत से निकला, उसके बाद वो जो गर्म लावा था धीरे धीरे जो है ठंडा हो गया, उसके पश्चात जो ठोस चट्टानें बनी उसको आग्नेय शैल कहते हैं। इन शैलों में लोहा तथा मैग्नीशियम चट्टानों की जो है अधिकता होती है। जो ये चट्टान जब ये लावा, गर्म लावा निकली धरती के गर्भ में से, तो उसमें से वो बहुत सारे खनिज तत्वों को जो है बाहर निकालता है, इसलिए इस प्रकार की जो चट्टानें होती हैं इनमें जो है खनिज तत्वों की जो है भरमार होती है। पृथ्वी की उत्पत्ति के बाद सबसे पहले इन्हीं का निर्माण हुआ। जब पृथ्वी सबसे पहले बनी तो भूगर्भीय हलचलों के कारण ज्वालामुखी विस्फोट के द्वारा जो सबसे पहला लावा निकला, तो उसके बाद जिन चट्टानों का निर्माण हुआ इन्हीं चट्टानों का निर्माण हुआ। तो आग्नेय शैलों चट्टानों का निर्माण सबसे पहले हुआ, इसलिए इन्हें प्राथमिक शैल भी कहते हैं। प्राथमिक शैल इसलिए कहते हैं कि सबसे पहले इन्हीं चट्टानों का निर्माण हुआ। तो तीन प्रकार की जो चट्टानें थी उसमें सबसे पहले जो प्राथमिक शैल है आग्नेय चट्टानें। इन चट्टानों में परत का अभाव पाया जाता है, इनमें जो है परतदार चट्टानें नहीं होती हैं, इनमें परत नहीं पाई जाती हैं। इन चट्टानों में जीवाश्म बिल्कुल नहीं पाया जाएगा। जीवाश्म मतलब जीवों के अंश, यानी सड़े गले जीव मरने के बाद या पेड़ पौधों की पत्तियों के सड़ने गलने के बाद इसमें उसको जीवाश्म कहते हैं। तो इसमें जीवाश्म बिल्कुल नहीं पाया जाएगा क्योंकि ये धरती के अंदर से निकली हैं लावा के रूप में, तो वहाँ धरती के अंदर जीवाश्म होने का कोई सवाल नहीं।
इनका अधिक विस्तार ज्वालामुखी क्षेत्रों में ही हुआ है। जहाँ जहाँ ज्वालामुखी क्षेत्र हुए हैं तो उन क्षेत्रों में इस प्रकार के चट्टान जो है देखे गए हैं। अगर हम इनके एग्जाम्पल की बात करें कौन कौन से उदाहरण हैं, अधिकतर पेपर में इनके एग्जाम्पल ही आते हैं। तो आग्नेय शैल के जो मुख्य उदाहरण हैं, ग्रेनाइट है, बेसॉल्ट है, ग्रोबो। तो इसको याद करने के लिए भी एक शॉर्टकट है कि कौन सी चट्टान है जिससे कि हमको पेपर में दिक्कत ना हो। तो इसके लिए शॉर्टकट बनाया है आग्नेय चट्टानों को याद करने का, वो है इस प्रकार। तो आग्नेय चट्टानों को याद करने के लिए जो शॉर्टकट है, baby green gas, B for basalt चट्टान, बी फॉर बिटुमिनस कोयला, ग्रीन फॉर ग्रेनाइट, ग्रेबो और सौ फॉर साइनाइड। तो पेपर में आ जाएगा कि इनमें से कौन सी जो है आग्नेय शैल नहीं है। तो बेसॉल्ट है, बिटुमिनस है, ग्रेनाइट है, ग्रेबो है, साइनाइड। तो इस प्रकार आप इस शॉर्टकट की सहायता से, बेबी ग्रीन गैस की सहायता से आप इस आग्नेय शैल के बारे में जो है जान सकते हैं। अब हम बात करते हैं अवसादी चट्टानों के बारे में। दूसरे प्रकार के जो चट्टान थे अवसादी, जिन्हें Sedimentary रॉक भी कहा जाता है, अवसादी चट्टानों को Sedimentary रॉक। जब आग्नेय शैल यानी ज्वालामुखी के द्वारा जो लावा निकला, उनके ठंडे जमने होने से शैलों का निर्माण हुआ, तो उसके बाद आग्नेय शैलों का निर्माण हुआ। उसके बाद जब वो टूटे फूटे हवा के द्वारा, बहाव के द्वारा, हवा से, गर्मी से, ताप के द्वारा, तो जब वो टूटे फूटे तो उस प्रकार के द्वारा टूटने से अवसादी शैलों का निर्माण हुआ, यानी अपक्षय अपरदन के द्वारा उनके टूटने फूटने से अवसादी शैलों का जो है निर्माण हुआ। तो आग्नेय शैलों के अपक्षय अपरदन द्वारा अवसादियों के निर्माण को अवसादी शैल कहते हैं। अर्थात अवसादी शैल कुछ नए नहीं है। जब आग्नेय शैलों का जब टूटना फूटना स्टार्ट हुआ, धीरे धीरे बहुत समय पुरान स्टार्टिंग में उनके हवा द्वारा, नदी के द्वारा, बहाव के द्वारा कटे फटे होने के कारण जो अपरदन हुआ और अपक्षय हुआ, तो उसके द्वारा जो नए चट्टान बने उन्हें जो है Sedimentary रॉक कहते हैं, यानी अवसादी चट्टानें कहते हैं। इनकी रचना परत के रूप में होने के कारण इसे परतदार शैल भी कहा जाता है। क्वेश्चन इस प्रकार भी आ जाता है कि परतदार शैल किसे कहा जाता है, तो अवसादी शैलों को परतदार शैल भी कहा जाता है, क्योंकि इनकी रचना जो है परत के रूप में होती है, यानी ये एक प्रकार के इस टाइप से स्लेट के रूप में होती है। आपने देखा होगा कि जो घरों में जो प्लेट होती हैं अवसादी शैल, उस प्रकार के जो इस प्रकार के जो स्लेट के रूप में, परत के रूप में जो है ये शैलें पाई जाती हैं। इसका निर्माण जल और स्थल दोनों भागों में होता है। तो ये जो अवसादी शैल है इनका निर्माण जल में भी हुआ है और भूमि में, दोनों जगह इनका जो है निर्माण हुआ है। अवसादी चट्टानों को द्वितीयक चट्टानें भी कहते हैं, क्योंकि प्राथमिक चट्टान प्राथमिक चट्टान जो है आग्नेय शैलों को कहा जाता है, क्योंकि इसका निर्माण सबसे पहले हुआ था। उसके बाद उनके टूटने फूटने से जिनका निर्माण हुआ वो अवसादी चट्टानें थी, इसलिए इनको द्वितीय चट्टानें कहते हैं, क्योंकि सबसे पहली बार जो चट्टानें बनी वो आग्नेय चट्टानें बनी, उन्हीं के टूटने फूटने से जो चट्टानें बनी वो अवसादी चट्टानें बनी। इन शैलों में कुछ जीवाश्म भी मिलता है, तो जीवाश्म के जो अंश है, जीवों के अंश में है, तो अवसादी Sedimentary रॉक में जो है पाया जाता है। तो इस, इस प्रकार क्वेश्चन भी आता है कि जीवाश्म किस प्रकार के शैलों में मिलता है, तो जीवाश्म अवसादी प्रकार के चट्टानों में मिलता है। तो इसके जो एग्जाम्पल हैं, बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, कोयला, खड़िया, शैल।
तो आपने देखा होगा जो खड़िया है या स्लेट है, सेल है, वो एक जो है प्लेट के रूप, इस प्रकार से स्लेट के रूप में होती हैं। इस पर इनको परतदार चट्टानें भी कहते हैं। तो एक से एक एग्जाम्पल याद कर लीजिए, बलुआ पत्थर है, चूना पत्थर है, कोयला है, खड़िया, सेल। और सबसे ज़्यादा जो सेवेंटी फाइव परसेंट भाग पर अवसादी चट्टान सर्वाधिक होता है। इस भूपर्पटी में सेवेंटी फाइव परसेंट सबसे ज़्यादा जो अवसादी चट्टान पाई जाती है। तीनों प्रकार के चट्टानों में सबसे ज़्यादा जो क्षेत्रफल है सेवेंटी फाइव परसेंट अवसादी चट्टानों का है। तीसरा जो प्रकार है रूपांतरित शैलों का, जिसे Metamorphic रॉक भी कहते हैं। रूपांतरित, जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि रूपांतरित यानी कायांतरित, यानी ये बदल दिए गए हैं, रूप उसका अनुरूप में अंतरित हो गया है, उसका चेंज आ गया है, Metamorphic, इनमें कुछ चेंज आ गया है। जब हम दोनों प्रकार की चट्टान है यानी अवसादी और आग्नेय शैल, इसमें दोनों चट्टानों में जब रूपांतरण होता है ताप के और दाब के कारण, हवा के द्वारा, मृदा के द्वारा, पानी के द्वारा, बहाव के द्वारा, बारिश हुई, चट्टानों में पड़ी, टूट फूट गई, तो इस प्रकार का जब परिवर्तन होता है अवसादी या रूपांतर दोनों प्रकार की चट्टानों में, अवसादी चट्टान में भी और आग्नेय चट्टानों में भी, तो उसके द्वारा जो है एक नया रूपांतरण के चेंज होने के कारण जो शैल का निर्माण होता है उसे क्या कहते हैं, रूपांतरित शैल। नाम से पता चला है कि वो रूपांतरित हो गया है। रूपांतरण के बाद मौलिक चट्टानों का संगठन तथा स्वरूप में परिवर्तन आ जाता है। जब रूपांतरण हो गया, जैसे माना एक ये चट्टान है, इस चट्टान में ये पहाड़ है, इस पहाड़ में बारिश आई, धूप आई, तो इसके कारण ये चट्टान जो है टूट गई और ये जो है बारीक इस प्रकार की होगी। तो अवसादी या आग्नेय चट्टान है, उन्हीं के टूट फूट से जो चट्टानें बनती है रूपांतरित बनती है। तो आप एक बार और डिस्कस कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले ये ज्वालामुखी था, यहाँ से लावा निकला, इस लावा के द्वारा जो ये लावा ठंडा हुआ तो इससे सबसे पहले बना आग्नेय चट्टान है। अब ये चट्टानें धूप, बारिश और ताप और दाब के कारण जो है टूट गई, फूट गई, तो इसको अवसादी शैलों का निर्माण हुआ। अब जो नए चट्टान परतदार बने उसे अवसादी। अब इन दोनों के द्वारा इसके टूटने भी जो बच गए हैं इसमें और इसकी अवसादी चट्टानों के टूटने फूटने से अब ये बने रूपांतरित रूपांतरित चट्टानों का निर्माण हुआ इन दोनों के द्वारा टूटने फूटने से। तो कुछ एग्जाम्पल हैं जो बताते हैं कि अवसादी से, जैसे हमने एक सेल लिया, अवसादी का एग्जाम्पल है, जब हम इसका टूटना फूटना हुआ तो वो स्लेट के रूप में रूपांतरित हो गया। तो अवसादी चट्टान का जो उदाहरण है शैल है, जबकि उसका उसका जब रूपांतरण हुआ तो स्लेट के रूप में। जैसे चूना पत्थर है तो इसका रूपांतरण हुआ तो ये जब टूट गया तो संगमरमर के रूप में जो है ये आजकल पाया जाता है। ऐसी चौक डोलोमाइट था, वो भी संगमरमर के रूप में रूपांतरण हो गया उसका टूटने फूटने से। बलुआ पत्थर था, वो धीरे टूटने फूटने से वो अवसादी चट्टान का एग्जाम्पल है, जब वो रूपांतरण हो गया तो क्वार्ट्ज में हो गया। ऐसी कोयला है, कोयले के जो अपरूप होते हैं वो ग्रेफाइट और हीरा, जब इसका रूपांतरण हुआ, कोयला जो है परतदार चट्टानों में मिलता है, तो इसके टूटने फूटने से, परतदार चट्टान को अवसादी चट्टान भी कहते हैं, तो इनके टूटने फूटने से ग्रेफाइट या हीरा मिल गया। इसी प्रकार कुछ आग्नेय चट्टान है, जैसे ग्रेनाइट है, ग्रेनाइट के जब उसमें रूपांतरण हुआ तो उससे नीस बनता है और जो बेसाल्ट होता है उससे शिस्ट या एम्कीबोलाइट बनता है। तो इस प्रकार अवसादी से रूपांतरण भी हुआ और आग्नेय से भी रूपांतरित शैल में चेंज आए। और जो बेसाल्ट चट्टानें होती हैं उनके टूटने फूटने से जो है काली मिट्टी का क्या होता है, निर्माण। तो अब हमने इतना हमने शैलों के बारे में, शैलों कितने शैलों के प्रकार, शैलों के बारे में विस्तार से जाना और शॉर्टकट के माध्यम से चट्टानों के प्रकार को जाना। अब हम जो परीक्षा में पूछे जाने वाले जो मेन प्रश्न हैं शैल और चट्टानों से, उसके बारे में जो है डिस्कस करेंगे और आप अपने आप को चेक करेंगे कि आपने कितना सीखा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो आप मेरे video Harish Aithani 541 जो यूट्यूब चैनल है उसको आप सब्सक्राइब और लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच शेयर कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो परीक्षा में आया था, निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय शैल नहीं है? तो कौन सी इनमें से चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से कौन सी आग्नेय शैल का एग्जाम्पल नहीं है? तो आपने बताना है बेसाल्ट है, डोलोमाइट है, ग्रेनाइट है, गैरबो है। तो आपने, मैंने आपको शॉर्टकट बताया था, तो आग्नेय शैल जो है इनमें चार ऑप्शन नहीं है। तो अभी आपको मैंने इसका वो बताया था आग्नेय शैलों को याद करने के लिए बेबी ग्रीन गैस, तो बेसाल्ट, बेसाल्ट है, डोलोमाइट, ग्रेनाइट, ग्रेनाइट भी है, गैरबो भी है। तो इसमें जो एग्जाम्पल इसका नहीं है वो है डोलोमाइट। तो इस प्रकार के प्रश्न आते हैं, तो आपने इस वीडियो को ध्यान से देखना है, तभी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो कौन सा एक आग्नेय शैल का एग्जाम्पल नहीं है, तो डोलोमाइट। अगला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मृत शैल है? तो इनमें से कौन सा मृत शैल है? तो इसमें जो मृत शैल है वो आग्नेय शैल है, क्योंकि ये धीरे धीरे चट्टानें जो है अब खत्म हो गई हैं, क्योंकि ये ज्वालामुखी के लावा से ठंडे होने से बनी थी। तो आग्नेय चट्टानें जो है इनको मृत शैल भी कहा जाता है। तीसरा क्वेश्चन है, चूना पत्थर का कायांतरित रूप क्या है? जब चूने पत्थर को हमने चेंज किया, यानी चूना पत्थर को जब हमने चेंज किया तो वो किस प्रकार का जो है रूपांतरण में, किसका रूपांतरण किस चट्टान में हुआ, तो वो है संगमरमर। तो जो चूना पत्थर है वो अवसादी चट्टान का एग्जाम्पल था। चूना पत्थर अवसादी का जब इसका हमने रूपांतरण किया यानी कायान्तरित किया, Metamorphic rocks में बदला, तो ये संगमरमर बन गया। तो इसका एग्जाम्पल है संगमरमर। धरातल के सर्वाधिक भाग में निम्नलिखित में से कौन किस चट्टान का विस्तार पाया जाता है? सबसे ज़्यादा किस चट्टान का विस्तार पाया जाता है? तो 75% भाग पर जो है अवसादी चट्टानों का जो है, तो ऑप्शन सी जो है अवसादी चट्टान है। 75% भाग पर जो है सबसे ज़्यादा विस्तार पाया जाता है। अगला है, बेसाल्ट चट्टानों के टूटने से किस मिट्टी का निर्माण होता है? तो जब बेसाल्ट चट्टानें हैं, जब इनके टूटने फूटने से जो लावा है, उसके जो लावा के द्वारा जो उद्गार के द्वारा ठंडे होने से जो मिट्टी बनी है उसे काली मिट्टी कहते हैं। काली मिट्टी को जो है काली कपास के लिए भी फेमस है, रेगुर मिट्टी भी इसको कहा जाता है। तो रेगुर कपास काली जो मिट्टी है इसका निर्माण बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से हुआ है। अगला क्वेश्चन है छठा, आग्नेय शैल क्या कहलाती है? तो आग्नेय शैल जो है इनको मौलिक शैल भी कहा जाता है, मौलिक या इन्हीं को प्राथमिक शैल भी कहा जाता है। प्राथमिक शैल यानी सबसे पहले ज्वालामुखी के टूटने, ज्वालामुखी के जो लावा है उसके ठंडे होने से जो सबसे पहले जो चट्टानें बनी उन्हें आग्नेय शैल कहते हैं। मौलिक मतलब जो सबसे पहले बनी थी इसलिए इन्हें प्राथमिक शैल या मौलिक शैल भी कहते हैं। सातवां क्वेश्चन है, जानवरों, वनस्पतियों एवं सूक्ष्म जीवों के अवशेषों से किस प्रकार के चट्टानों में पाए जाते हैं? तो जीवाश्म यानी जीवों के जो अवशेष जानवरों हैं या वनस्पतियों या सूक्ष्म जीवों के जो अवशेष हैं किस प्रकार के चट्टानों में पाया जाता है? तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो अवसादी चट्टान है यानी जो Sedimentary rocks हैं उन अवसादी, जैसे भी नाम से भी लग रहा है कि अवसाद यानी उनके, तो जीवाश्म सब, जीवाश्म जो है या वनस्पतियों एवं सूक्ष्म जीवों के जो अवशेष हैं वो अवसादी चट्टानों में पाया जाता है।
आठवां क्वेश्चन है, कोयला किस प्रकार के चट्टान में पाया जाता है? तो किस चट्टान में जो है पाया जाता है? तो कोयला मैंने बताया था, कोयला कोयला एक अवसादी चट्टान का उदाहरण है, कोयला अवसादी चट्टान का उदाहरण है और ये परतदार चट्टानों में पाया जाता है। निम्नलिखित में कौन सी चट्टान सबसे अधिक शक्ति का स्रोत होती है? तो सबसे ज़्यादा जो चट्टान सबसे अधिक शक्ति का जो स्रोत होती है वो है अवसादी चट्टान में सबसे ज़्यादा जो है कठोर माना जाता है, सबसे ज़्यादा शक्ति का माना जाता है। अगला लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रूपांतरित चट्टान है? तो इनमें से कौन सी रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है? रूपांतरित का मतलब था जिनको आग्नेय या अवसादी चट्टानों के टूटने फूटने से, आग्नेय या अवसादी शैल, इनके ताप दाब, इनके टूटने फूटने से दो चट्टानें बनती हैं, उनके टूटने से उनको रूपांतरित या कायान्तरित चट्टानें कहते हैं। तो इनमें से कौन सा है? तो नीस, ग्रेनाइट, कोयला, चूना पत्थर। तो इसका एग्जाम्पल है, कौन सी इसमें रूपांतरित चट्टानें हैं? नीस। तो नीस आग्नेय चट, ये जो बन के आया है ये ग्रेनाइट से बन के आया है। ग्रेनाइट ये आग्नेय चट्टान थी, जब ये टूटा फूटा तब ये जो है नीस बना और ये रूपांतरित चट्टान है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर करें मेरे YouTube channel Harish Aithani 541 को।